कका जिएक्वेशन नमेर तरी इसका फरस्ट पार्ट है Find the Continued Product तैँ आन्हिं X स्क्वेLE माइनैस Y स्क्वेED ये है X स्क्वेज अगे है X स्क्वेज एक्स वाई प्लस Y स्क्वेज और ये है X स्क्वेज उप्लस XY प्लस Y स्क्वेज अच्छा जी यहां पर इसमें एक और फर्मूला है फस्टा पाली A X स्क्वेर माइनस Y स्क्वेर इसको हम लिख सकते हैं X प्लेस Y into X माइनस Y यह दोनों तो इसकी जगा आ गये हैं बाकी यह दोनों अपनी जगा पर लिखते हैं अब इन शारों को अरेंज करते हैं फर्मूला के लिए तो फस्ट को तर्ड के साथ अरेंज करना है और सिकंड को फॉर्थ के साथ तो X प्लेस Y, X स्क्वेर माइनस X Y प्लेस Y स्क्वेर, X माइनस Y, X स्क्वेर, प्लेस X Y प्लेस Y स्क्वेर इन दोनों से फर्मूला बनता है X क्यूब प्लेस Y क्यूब और इन दोनों से फर्मूला बनता है X क्यूब माइनस Y क्यूब अब इसमें मज़ीद पर्मूला है A plus B into A minus B तो यह होगिया A square minus B square और इस से आता है X 32006 minus Y 32006 यह हमारा अनसर है क्विस्टिन नमबर त्री के फास्ट पार्ट का अच्छा जी आप जो है क्विस्टिन नमबर त्री का second part क्विस्टिन नमबर त्री का second part जो है वो है X plus Y X minus Y X square plus Y square X4 plus Y4 हम इसमें step by step जाएंगे पहले इस तरह करते हैं इन दोनों का फार्मूला हम बनाते हैं A plus B A square minus B square और यह लिखते हैं अपनी जगा पर एक X step हम आगे जाएंगे यनि इन दोनों से यह हासिल हो गिया अब इन दोनों से हमने आची A minus B A plus B तो यह हो गिया A square minus B square और यह जो है अपन जगा पर लिखते हैं इन दोनों का हमने इस पार्म में लिख लिया अब यह देखो X to 2004 minus Y to 2004 और यह अपनी जगा पर है अब मज़ीद आखिर इस टिप में इन दोनों को एकटा करेंगे तो यह हो गिया A square minus B square और X for 2008 minus Y for 2008 यह हमारा अंसर है सेकंड पार्ट का तर्ड पार्ट तर्ड पार्ट इसमें यह है X 2X minus Y 2X plus Y और यह है 4X square minus 2XY plus Y square 4X square minus 2XY plus Y square इन में भी इस तरह करते हैं कि यह एक तो है इन में एक plus है और एक minus है यह वाला प्रस करें plus है तो minus वाला और प्लस वाला अरेंज करते हैं 4X square plus 2XY plus Y square और 2XY plus वाला माइनज के साथ अरेंज करते हैं अब इस यह पर्मुला बनता है 2X cube minus Y cube और यह पर्मुला बनता है 2X cube plus Y cube तो इस से आता है 8X cube minus Y cube और इस से भी 8X cube plus Y cube अब 8X cube हॉल स्क्वेर minus Y cube हॉल स्क्वेर 8 का square जो है 64 है तो 64X power 6 minus Y power 6 यह हमारा अंसर है तर्ड पार्ट का और लास्ट वन फॉर्थ पार्ट जो है फॉर्थ पार्ट जो है वो हमारे पास X minus 2 X plus 2 X square minus 2 X plus 4 X square plus 2 X plus 4 इसमें भी हम इसा करते हैं प्लस और मैनस को अरेंज करते हैं तो मैनस के साथ वाला यह वाला अरेंज करते हैं और इसके साथ यह वाला तो X plus 2 into X square minus 2 X plus 4 X minus 2 X square plus 2 X plus 4 यह पार्षन जो है यह X cube plus 2 cube के बराबर है और ये portion जो है x cube minus 2q के बराबर है यानि x cube plus 8 और x cube minus 8 अब formula मज़ीद apply करें तो a square minus b square तो इस से आता है x32006 और 8, 864 x6 minus 64 हमारा answer है